हेलो क्लास टेंट स्टुडेंट्स आप सभी के लिए लेके आए हुमें एक मोस्ट यूसफुल बुक सी लास्ट टैन इयर सोल पेपर्स इनकी आपको बहुत ज्यादा डिमांड रहती है कि प्रिवियस यर क्योस्टन पेपर कहां से लें क्या करें कैसे प्रिप्रेशन करें और हैं शजल पेपर्स आपको प्रिवियस यर के मिल जाएंगे तो बुक को जुरूर पर्शेज कर ले इसके अंदर आउट साइड टैली और डैली के अंदर जितने भी एकजाम हुए हैं प्रिवयसa टैन इयर के सारे सारे से इसके अंदर गीवन है तो थोड़ा सा रिव्यू देख लेते हैं इसका बुक का अंदर किस टाइब से इसके अंदर क्योस्टन्स गीवन है सबसे पहले बात करें यहाँ पे इंग्लिस लेंग्वेज और लिटरेचर यहाँ पे आपको प्रिवियस टैन येर के देखो क्योस्टन दे जाएंगे और वो भी सोल्ड मिलेंगे ठीक है मैथेमेटिक्स की अगर बात करें 2022 और यहाँ पे 2014 14 से लेके 22 तक सारे के सारे यहाँ पे क्योस्टन पेपर हैं जो आउटसाइड दा डैली हो या डैली के अंदर के हो सभी सैट्स आपको इसके अंदर मिलेंगे उसके बाद सा पेपर है Language and Literature का 2022 का सैट वन यह क्या है आउटसाइड दा डैली टाम टू अब यह मत सोचना कि आप अगर मालो डैली के स्टुडेंट हो या आउटसाइड दा डैली हो तो हम डैली वाले सैट नहीं करेंगे या फिर आउटसाइड दा डैली वाले हमें नहीं करने आपको सा पेपर में पूट अप करता है और किस टाइप से हमें उनका अंसर लिख के आना होता है समझ में आगे बात यहाँ पे इंगलिस के दे रखे हैं कुछ क्यों पेपर आगे बात करेंगे तो हमारे पास क्या है mathematics के हैं तो mathematics पे एक बार देख लेते हैं कोई भी पेपर निकाल ग रखे है one marks के select the correct option अब आपको अपने paper का sample paper देखना पड़ेगा अब की बार mcq question आएंगे या नहीं आएंगे अभी तो कुछ ऐसी notification रिलीज नहीं हुई है final जैसे ही release होगी मैं भी आपको बता दूँगा चैनल को subscribe करके रखना जो भी notification cbs से launch करेगा मैं जरूर बता तो यहाँ पर देखो questions दे रखे है different different chapters से important questions है सारे के सारे ठीक है आपको review हो जाएगा पता लग जाएगा कैसे questions है यह देखो यहाँ पर question थोड़े से मैं दिखा रहा हूँ आप इनको soul out करके देखना और आप साथ के साथ क्या कर सकते हो जैसे मानलो आप next class से कोई भी chapter करत हैं उनको आप एक बार soul out करके देख लो अगर आप previous 10 year के question कर लोगे न मुझे नहीं लगता उससे बाहर कुछ आने वाला है कुछ नहीं आता उससे बाहर previous 10 year question करो ठीक है NCRT complete करो और examples करो 99.99% मैं guarantee लेता हूँ उससे बाहर कुछ नहीं आता सारा paper वहीं से include होता है कोई भी अलग से कोई extra चीज़े नहीं मिलेंगी आपको ठीक है अब यहाँ पे देखो हमारे को क्या दे रखा आगे question number 11 to 15 जो दे रखे हमें यह भी one marks के दे रखे हैं यहाँ पे filling the blanks आपको दे रखे हैं यह आपको गबराना नहीं है आपको soul out करके fill करने हैं बस filling the blanks ठीक है आगे जलते हैं यहाँ पे आगे हमारे पास question number 16 to 20 जो है one marks के हैं यह भी यह one one marks के question दे रखे हैं question number 21 से 26 two marks के question है छोटे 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 question है ज्यादा time waste नहीं होगा जिसको basic concept आते है न वही इन questions को कर पाएगा one marks two marks वालों को जल्दी जल्दी ठीक है तो basics अच्छे से clear करने हैं सार in future जैसे अभी October नौंबर में जाके मैं दोबारा से classes लूगा class 10 की तो तब एक बार slaybers को दोबारा से हम cover करेंगे आगे जलते हैं यहाँ पे देखते हैं आगे क्या दे रखे question number 27 से 34 हमारे कितने marks के हैं 3 marks के question आते हैं उसके बाद अगर मान ले आगे देखें तो हम 34 के रूट 5 irrational number कैसे होता है इसको प्रूव करना यह चीज most important है most important question है यह रूट 5 हो गया रूट 2 हो गया रूट 3 हो गया रूट 7 हो गया रूट 11 हो गया कोई भी हो अगर वो irrational number प्रूव करना है तो वो same procedure के through होता है हमारा सारे के सारे question यहाँ पे statistics से question है statistics के बहुत अच्छे से मैंने बता रखे हैं question तो chapter number 14 by nexa classes कोई भी आपको topic सर्च करना है तो साथ में nexa लिख दो आपको फटा फट मिल जाएंगे question कोई भी chapter का कोई भी देखना हो question प्लेलिस्ट भी मैंने separate बना रखे है तो 10th class की playlist में जाके भी आप video देख सकते हैं अब यहाँ पे देखो set second आया हुआ है यह जो आपके sets आते हैं outside the daily set second तो इसमें भी आपको question देखने को मिल जाएंगे कुछ questions तो आपको में mix up करके दिये होते हैं कुछ अलग होते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे सारे के सारे दे रखे हैं और देखते हैं यह आगया हमारे पास डेली के अंदर जो set आय सेवल जो होगा हमारा डेली के अंदर भी होगा ऐसा मत सोचना कि set one और set two बाद में आके बोलते हो कि सर set two easy आया हुआ था set one थोड़ा difficult था ऐसा नहीं होता है बस statement थोड़ी सी change होती है बाकी concept दोनों में same use होने वाले होते हैं questions के अंदर ठीक है गबराने की जरूरत नहीं है चिंता मत करो cool mind से बढ़ते रहो बेफिकर होके अपने आप success मिलेगी जिंता बिलकुल नहीं करनी है बस positive mode के साथ लगे रहो बस पढ़ाई पे ठीक है यह देखो यह हमारे पास 2020 का दे रखा है paper यह आगया हमारे पास यह दे रखा है construction के है construction की chapter भी construction का पूरा chapter बहुत अच अच्छे से देख लेना इसके questions आप try करके देखना करके और बाकी इसका link आपको by link आपको description में मिल जाएगा वहां से जाके इसको purchase कर सकते हैं कोई भी problem आती है तो हम उससे पूछ सकते हैं देखो यहां पे सब कुछ दे रखा है डेली सैट 3rd जो तीसरा सैट आता है डेली क 16 के भी है 14 तक आपके question paper cover किये गए और इतने question अगर आप कर लोगे न मुझे नहीं लगता है इन से बाहर कुछ भी आएगा यह 15 का question paper है ठीक है पता लग गया आपको channel को जरूर subscribe कर लेना कोई भी notification आएगी cbsc द्वारा मैं आपको बता दूँँगा आप बस channel को support करते रहे thank you students for watching next classes video